हाय एवरीवन, देखिए इस वीडियो में बहुत ही प्यारा सा फ्लावर डिज़ाइन जिसके लिए आपको सिक्स प्लस थ्री के मल्टीपल में फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। तो यहाँ मेरे पास है टोटल पंद्रह फंदे और रो वन राइट साइड से बुनेंगे। इस रो में पहले तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। इसके बाद तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। अब यही तीन सीधे और तीन उल्टे बुनते हुए हम पूरे एंड तक रिपीट करेंगे। तो अगेन हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और तीन। इसके बाद तीन फंदे उल्टे और लास्ट के बचे हुए तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीके से रिपीट करते हुए आपको रो वन को बुन करके कंप्लीट कर लेना है। अब आ जाइए रॉन्ग साइड रो टू में और इस रो में जो फंदे जैसे दिखाई दे वैसे ही बुनेंगे। तो पहले तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन। इसके बाद तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। अब ऐसे ही तीन फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे बुनते हुए हम रिपीट करेंगे। तो अगेन तीन फंदे उल्टे बुनेंगे यहाँ पे। अब नेक्स्ट तीन फंदे सीधे और लास्ट के बचे हुए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट राइट साइड रो थ्री में और अब इस रो को सेम रो वन के जैसे बुनेंगे। उसके बाद next wrong side row four को सेम रो टू के जैसे बुनते हुए आपको रो थ्री और फोर दोनों को बुन करके कंप्लीट कर लेना है। और रो फोर तक बुन लेने के बाद हम राइट साइड रो फाइव में आ गए हैं। पहले दो फंदे सीधे और अब हम यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ जाली डालने के लिए ऊन आगे लेके आएंगे और इस दो फंदे को पीछे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। इसके बाद एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे की तरफ और नेक्स्ट दो फंदे को फ्रंट से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। और अगेन यहाँ जाली डालने के लिए ऊन आगे लेके आएंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए इस रो में आपको पहले दो फंदे के बाद यही छह फंदे को रिपीट करना है। तो अगेन हम अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे ऊन आगे की तरफ और नेक्स्ट दो फंदे को बैक लूप से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। यानी इस तरह से हमें पीछे की तरफ से एक साथ बुन लेना है। एक फंदा उल्टा ऊन पीछे की तरफ और नेक्स्ट दो फंदे को आगे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। जाली डालने के लिए ऊन आगे लेके आएंगे और लास्ट के बचे हुए दो फंदे सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीके से आपको रिपीट करते हुए रो फाइव को ही बुन करके कंप्लीट कर लेना है। अब आ जाइए रॉन्ग साइड रो सिक्स में और इस रो में पहले दो फंदे उल्टे बुनेंगे और अब यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे तो दो फंदे और उल्टे बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, इसके बाद तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। अब देखिए इस रो में आपको पहले दो फंदे के बाद यही छह फंदे को एंड तक रिपीट करना है, लास्ट के एक फंदे बचने तक। तो अगेन हम यहाँ पे दो फंदे उल्टे बुनेंगे, इसके बाद एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन, और लास्ट का जो बचा हुआ फंदा है उसे भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। राइट साइड रो सेवन, पहले दो फंदे सीधे और अब हम यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे तो एक फंदा और सीधा बुनेंगे, ऊन आगे की तरफ। नेक्स्ट हमें यहाँ पे तीन फंदे को घटाना है तो पहले हम एक फंदा बिना बुने स्लिप करेंगे, उसके बाद दो फंदे को सीधा बुनते हुए घटाएंगे और जो उतारा गया फंदा है उसे हम इसके ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। अब यहाँ पे जाली डालने के लिए ऊन आगे लेके आएंगे और नेक्स्ट दो फंदे सीधे बुनेंगे। और देखिए इस रो में आपको पहले दो फंदे के बाद यही छह फंदे को एंड तक रिपीट करना है। तो एक फंदा और सीधा बुनेंगे, उसके बाद ऊन आगे की तरफ और तीन फंदे घटाएंगे। तो पहला फंदा हम बिना बुने स्लिप करेंगे, उसके बाद दो फंदे हम एक साथ बुनते हुए घटाएंगे और जो उतारा गया फंदा है उसे हम इसके ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। अब ऊन हम आगे लेके आएंगे, नेक्स्ट दो फंदे सीधे और जो लास्ट का बचा हुआ फंदा है उसे भी हम सीधा ही बुन लेंगे। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए नेक्स्ट रो में, रॉन्ग साइड रो एट और इस रो में हम सभी फंदे उल्टे बुनेंगे।
और सभी फंदे उल्टे बुनने के बाद ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसे कंटिन्यू बनाने के लिए आपको फिर से रो वन टू एट को ही रिपीट करना होगा और जब आप इन्हीं एट लाइंस को बार बार रिपीट करेंगे तो ये जो डिज़ाइन है हमारा इस तरह से आगे के बनते जाएगा। और आप देख सकते हैं बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर लगता है, बिल्कुल तुलिप फ्लावर के जैसा इफेक्ट देता है। तो आप इसे बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में ladies cardigan, jacket, shawl, scarf या सिर्फ borders में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इसे बनाइए और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक से और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।